नमस्कार दोस्तों, आज हम अपने वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे हैं एल नाम के जातकों के मन के सबसे बड़े डर के बारे में, जिन्हें जानकर आप हो जाएंगे आश्चर्यचकित। दोस्तों, जन्म कुंडली के द्वादश भाव में छठवें, आठवें और बारहवें स्थान अत्यधिक समस्या देने वाले होते हैं। इनमें डर का निवास स्थान छठवें भाव और आठवें भाव में होता है। छठवें भाव से सामान्य डर ज्ञात होता है और आठवें भाव से अज्ञात और छुपा हुआ डर ज्ञात होता है। छठवें भाव से उत्पन्न डर सीधे सीधे बारहवें भाव को प्रभावित करता है और आपके जीवन में समस्याएं उत्पन्न होने लगती है। आठवें भाव से संबंधित डर आपके दूसरे भाव को प्रभावित करते हैं, जिससे आपके आत्मविश्वास में कमी आती है और आप जीवन में तेजी से सफल नहीं हो पाते। अपने डर पर आप विजय प्राप्त करें और इसके कारणों को समझें, इसलिए आज ये वीडियो लेकर हम आपके सामने पेश हुए हैं। प्यारे दोस्तों, एल नाम के जातकों की राशि मेष राशि होती है और मेष राशि काल पुरुष का सिर है और शरीर में सिर का स्थान सबसे ऊपर आता है, जिसमें बुद्धि का निवास होता है। इसी बुद्धि के नियंत्रण में हमारा पूरा शरीर रहता है और शरीर के सभी अंग इसी के इशारे पर कार्य करते हैं। काल पुरुष के शरीर में सबसे उच्च व मुख्य स्थान प्राप्त करने के पश्चात अहंकार उत्पत्ति न हो ऐसा संभव नहीं है। मेष राशि पर मंगल ग्रह का आधिपत्य आता है, जिन्हें नवग्रह में सेनापति का स्थान प्राप्त है। सेनापति युद्ध क्षेत्र में सेना का नेतृत्व करते हैं, इसलिए इनके अंदर भी नेतृत्व करने की बहुत अच्छी क्षमता होती है। इन नाम के जातक अपनी गतिशीलता के कारण जाने व पहचाने जाते हैं, इसलिए आप कभी भी इन नाम के जातकों को ध्यान से देखेंगे तो पता चलेगा कि यह एक स्थान पर बैठ नहीं सकते। यह निरंतर कुछ न कुछ करते रहते हैं। निरंतर फुर्ती से कुछ न कुछ करते रहना, किसी न किसी चीज में व्यस्त रहना सदैव इन्हें आगे तो रखता है और इन्हें सम्मान भी दिलवाता है। देखा जाए तो यह अपनी क्षमताओं से ही प्रतिस्पर्धा करते रहते हैं, जिससे यह सभी के आकर्षण का केंद्र बने रहते हैं। इन्हें विशेष महत्व मिले यही इनकी मंशा होती है। लेकिन स्वयं से प्रतिस्पर्धाओं लेकिन स्वयं से प्रतिस्पर्धाओं के बीच इनको निरंतर एक बहुत बड़ा डर सताता रहता है और वह है हार जाने का। सुनकर अजीब लगेगा, परंतु ये सत्य है। चाहे रण क्षेत्र हो या प्रेम प्रसंग, इनके अंदर यह डर निरंतर अपना स्थान बनाए रखता है कि कहीं यह हार न जाए या इनका परित्याग न कर दिया जाए। इसी कारण से इनकी कार्य क्षमता बहुत अधिक प्रभावित होती है। सदैव आगे रहने की होड़ और हार जाने का डर इन्हें भीतर ही भीतर परेशान करने लगता है और इनके आध्यात्मिक विकास में बहुत बड़ा बाधक सिद्ध होता है। इस कारण से यह विचलित और अतृप्त दिखाई पड़ते हैं। आपका मनुष्य योनि में जन्म लेना तभी सार्थक सिद्ध होता है जब आप भौतिक और अभौतिक दोनों क्षेत्रों में आगे बढ़ें। इसलिए स्वयं को सदैव आगे रहने वाली खोखली होड़ का हिस्सा न बनने दें। आप जब भी अपनी तुलना किसी और से करें, समझ में आना चाहिए कि आप गलत कर रहे हैं। आप जैसा और कोई नहीं है, यह बात सत्य है और आपको किसी से आगे रहने की आवश्यकता है ही नहीं। आगे रहने की दौड़ में भौतिक रूप से तो आप आगे रह सकते हैं, लेकिन इसके चलते आप अभौतिक सत्ता के अमृत को नहीं पाते। इसी के साथ हम आज के लिए आपसे आज्ञा चाहते हैं। आपका जीवन शुभ व मंगलमय हो।
प्यारे दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।